शादी में आई चुडैल पंडपुर नाम के एक गाउं में शादी चल रही होती है वाँ, मज़ा गया फूभाजी शादी में क्या खाना बना है बाराती तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे हाँ, तुमने सहे कहा पनेर के सबसिखा तो कोई चवाबी नहीं अरे, मर गया रे ये चुडैल यहां क्या कर रही है अरे दिवाकर जी, ये आपकी कौन सी रिष्टेदार है अरे गुभुजे क्या पता यो भाजवान, कहिए तुम्हारे माईके से तो नहीं आई है तुम लोगों किस गाओं में बारात लाने की हिम्मत कैसे हुई मेरे रहते इस गाओं में किसी की शादी नहीं हो सकती अब तुम लोग देखो मैं क्या करती हूँ अरे मर गया रे, पहले सुना है ये जबान की पक्त की है भागो रे भागो, वरना ये चुडेल किसी को नहीं छोड़ेगी तुम सही कहते हो मोहन भाई यहाँ से भाग लेने में ही हम सब की भलाई है देखते ही देखते, शादी के मंडप में भगदर मच जाती है और चुडेल सब कुछ उजार कर रख दीती है फिर एक दिन, मोहन की शादी तै हो जाती है अरे भाई, अगले हफते मेरी शादी तै हो गई है लेकिन इस चुडेल की दहसत के मारे तो मेरे हाथ पैर काप रहे है अरे मोहन, तुमारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया तुम अपने साथ चाथ, हम सब गावालों को भी भली का बकरा बनाना चाहते हो उस चुडेल के रहते, तुमने अपनी शादी के बारे में सोच भी कैसे लिया देखो गपाल, डर तो मुझे भी लग रहा है लेकिन उस चुडेल के ढर से मैं जिन्दगी भर कुमारा तो नहीं रह सकता तभी वहां मोहन के हुने वाले ससूर आ जाते हैं अरे, ससूर जी, आप देखो, अब तक मैं तुमारा ससूर बना नहीं हूँ और शयद बनूँगा भी नहीं ये अब क्या कह रहे हैं मैंने तो शादी का खोट भी सिलवा लिया है मैं अपनी बेटी की शादी किसी अच्छे गाव में कराना चाहता हूँ तुमारा गाव तो भोतिया गाव है मैं तो क्या, अब तो कोई भी अपनी लड़की इस गाव वालों को नहीं देगा इस तरह चुडैल के डर से उस गाव में किसी की भी शादी नहीं हो पाती फिर एक दिए, गाव के जमीनदार अपनी बेटी की शादी करने का विचार करते हैं लेकिन चुडैल के डर से उनकी भी हिम्मत जवाब दे देती है पार्शी से एक बहुत ही नामी तांत्रिक को अपने घर बुलवाते हैं, जो भूत चुड़ेल को पकड़ने में माहिर माना जाता था। समिता साब, आप चिंता बत करिए, इस काहों के सीमा में प्रवश करते ही, मुझे उस चुड़ेल के बारे में सब पता चल गया था। उसका होने वाला पती आज भी बूत बनकर जंगल में पुटबता है। इसलिए जब तक चुड़ेल के शादी नहीं हो जाएगी, वो किसी और के भी शादी नहीं होने देगी। यह अब क्या करें, अगर वो भूत भी हमारे काओं में आ गया, जब हमारा क्या होगा। इसके बाद तांत्रिक बताते हैं कि अगर उस भूत के साथ चुड़ेल की शादी करा दी जाए, तो वो चुड़ेल हमेशा हमेशा के लिए उस गाओं को छुड़ कर चली जाएगी। इस तरह जमीदार निश्चित होकर अपनी बेटी की शादी करवाने लगते हैं, लेकिन तभी वहाँ चुड़ेल आ जाती है। मैंने तुम गाओं वालो को समझा है था ना, कि इस गाओं में कभी कोई शादी नहीं करेगा। लगता है तुम लोग मुझे हलके में ले रहे हो। चुड़ेल जमीनदार की बेटी को उठा लेती है। अब देखती हूँ, बिना दुल्हन के तुम लोग शादी कैसे करोगे। मैं इसे अपने साथ ले जा रही हूँ। चुड़ मुझे, पिता जी, मुझे बचाईए। अरे, कोई मेरी बीटी को बचाओ। तभी तांत्रिक उस भूत को लेकर वहाँ पहुचता है। अरे, भागे बाद, रुको, इन मासुमों को परिशान मत करो। मैं आ गया हूँ, अब तुम मेरे साथ चलो। चुड़ल बहुत खुश हो जाती है। अप आ गये, चलिए, अब हम मंदिर में चल कर शादी कर लेते हैं। अरे, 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 ये क्या कह रही हो। मंदिर में जाके दुबारा मरना है क्या। चलो, आज से हम जंगल में रहेंगे। जुड़ल चली कही, अब मेरी शादी हो जाएगी। इस तरह सभी गाउवाले खुशी से चूमने लगते हैं।